हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Atal Hindi Knowledge पर। दोस्तों, फ्रूट खाना किसे पसंद नहीं होता है। फल हमारे शरीर के लिए हेल्दी डाइट का काम करते हैं। फ्रूट खाने से जहां शरीर को अच्छा पोषण मिलता है, वहीं दोस्तों फ्रूट खाने से बहुत सारी बीमारियों से निजात भी मिलती है। पर दोस्तों, अक्सर आपने ये देखा होगा, सड़े हुए फलों के पास अगर हम ताज़ा फल रख दें तो ये ताज़ा फल बहुत जल्दी ही सड़ने लगते हैं, जबकि ये ताज़ा फल हम कुछ ही देर पहले लेके आए हैं। लेकिन क्या आप ये जानते हो दोस्तों कि ये ताज़ा फल इतनी जल्दी क्यों सड़ने लगे हैं? चलिए दोस्तों जानते हैं। दोस्तों, इसके पीछे का मेन कारण है सड़े हुए फलों से निकलने वाली एथिलीन गैस। वैसे दोस्तों आपको बता दें, सभी फलों में एथिलीन गैस पाई जाती है, पर अब दोस्तों आपके मन में ये तो ख्याल आ ही रहा होगा कि फलों में ही मौजूद एथिलीन गैस फलों को ही कैसे ख़राब कर देती है या सड़ा देती है। दरअसल दोस्तों, सड़े हुए फलों में एथिलीन गैस की मात्रा पके हुए फलों की तुलना में ज़्यादा होती है और जब दोस्तों ताज़ा फलों को इन सड़े हुए फलों के पास रखा जाता है तो सड़े हुए फलों से निकलने वाली एथिलीन गैस के संपर्क में ये ताज़ा फल आ जाते हैं, जिससे ताज़ा फल भी खराब होना शुरू कर देते हैं और दोस्तों बाद में सड़ने लगते हैं। तो अब दोस्तों ध्यान रखिएगा कि अगर आपकी टोकरी या फ्रिज में कोई सड़ा हुआ फल है तो उसे निकाल कर फेंक देना ही ज़्यादा सही है, वरना ये आपके सभी ताज़ा फलों को भी ख़राब कर देगा। चलिए दोस्तों अब जानते हैं कि केलों को फ्रिज में क्यों नहीं रखा जाता है। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हो कि केले में भरपूर मात्रा में potassium, magnesium, iron, vitamin B six जैसे ज़रूरी तत्व पाए जाते हैं। इसी के साथ दोस्तों केले में भरपूर मात्रा में पानी और फाइबर पाया जाता है, जिससे केला रोज खाने की सलाह दी जाती है। केले नॉर्मली चार से पाँच दिन तक खराब नहीं होते हैं। केलों को बाकी फलों की तरह फ्रिज में नहीं रखा जाता है और अगर दोस्तों इन्हें फ्रिज में रख दिया जाता है तो ये जल्दी ही खराब हो जाते हैं। दरअसल दोस्तों केला सब ट्रॉपिकल जगहों पर उगाया जाता है। दोस्तों इन जगहों में या इन इलाकों में गर्मी ज़्यादा पड़ती है, जिससे गर्मी में केले ख़राब नहीं होते हैं। पर जब दोस्तों इसे फ्रिज में रखा जाता है तो ये फ्रिज की ठंडक से ख़राब होना शुरू हो जाता है। फ्रिज की ठंडक से केले में ऑक्सीडेज नाम का एंजाइम बनने लगता है, जिसके कारण केला काला पड़ने लग जाता है और दोस्तों जल्दी ही सड़ने लगता है और इसीलिए दोस्तों केले को कभी फ्रिज में नहीं रखते हैं। अब आप ये तो समझ गए होंगे कि सड़े हुए फल ताज़ा फलों को कैसे ख़राब कर देते हैं और केले को फ्रिज में क्यों नहीं रखना चाहिए। अगर दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।